उत्तर प्रदेश के राइब रेली में स्थीत भवानी गड़ गोल चुराहे से करीब 200 मिटर की दूरी पर स्थीत एक दर्दनाक हाथसा हो गया यहां एक तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार को टकर मार दी जिसमें एक युवक की मौके पर ही मोत हो गई और दूसरा गंभी रूप से घायल हो गया जानकारिक एनुसार स्रीजन विद्याले के सामने हैदर गड़ की तरफ से आ रहे तेज रफ्तार ट्रक ने बच्रावा की ओर से आ रहे बाइक सवार को सामने से टकर मार दी जिसमें बाइक सवार सरोज कुमार निवासी बान टोला कसबा बच्रावा की मोखे पर ही मोत हो गई वहीं मिर्तक सरोज कुमार का चचेरा भाई धीरस कुमार गंभीर रूप से घायल हो गया सुचला के बाद पुलिस ने मोके पर पहुच कर ट्रक व बाइक को कबजे में लेकर दोनों को सामुदा एक स्वस्थे के इंदर शीवगर पहुचाया जहां डॉक्टर ने सरोज कुमार को मृत घोशित कर दिया वही धीरस कुमार की हालत गंभीर देखते हुए पुलिस ने मृतक के शवब को कबजे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्ट माचम के लिए भेज दिया है हाथसे के बाद चालब च्रक छोड़कर मोके से फरार हो गया पुलिस ने च्रक को कबजे में लेकर मामले की जान शुरू कर दे राय बरेली से सबदाता सुधीर अगनी होतरी की रिपोर्ट तो धीरज कुमार को कहा वेजा गया इसमें लखनो वेजा गया डामा संटर शीवर से ट्रामा संटर के लिए रिफर किया गया है और मौत किसकी हुई है सरोच मौत शर्च सुभनाम क्या है आपका डॉक्टर प्रेंट सर्ण शर्ण यहां सियस्थिम कफी वेज़ भाड़ा क्या हुआ है पुली सेक्से जंटर दो वेक्तियों को लेके आई हमारे यहां जिसमें से एक ब्रत वस्ता मी पाया गया जिसका दाम सरोच मौता दूसरा जो है गंबीर ग्यालोस्ता में था जिसका प्राथमी गुपचार के बाद ट्रमा सेंटर लखनों के लिए रिफर कर देया गया है तो जिसको रिफर किया गया है क्या नहों है उसका दीर अश्तुमार दोन रुब्यक्ति बच्छाओं के रहने वाले थी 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 लूज मैरिच पैलस राजगराना था जेती बंक व एकल बैल इकन को खिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें है ने बार